हालो स्टुडेंट्स मैं डॉक्टर अगजिंद पुरवीट और मैंने अतना जो पिएजडी है वो एलजब्रा में किया है और स्टुडेंट मैं CSI NET भी क्लियर हूँ और मैं अपने जो वीडियोज हैं वो इंजिनेरिंग मैथमेटिक्स और बीएससी वाले स्टुडेंट्स के लिए अपलोड करता आ रहा हूँ आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है इस्टुडेंट्स बोलते हैं सर ये वीडियोज कहा है तो आप प्लीज अगर आपको कहीं प्रॉब्लम आ रहे है तो आप मैं यहां पर जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उस प्लेलिस्ट में जाके सबी टाइप के मैंने अलग- वहाँ पर भी मैं उसको डालने वाला हूँ जिससे की आपको इस पता पड़े कि सर ने इसमें यह मिस्टेक कर दी सो देट कि अवाइट करें और स्टुडेंट्स अगर आप सीसाइर नेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने मोबैल के प्ले स्टोर में जाके अनकेडमी क अप स्टोल करें दैन वहाँ पर आप गजिन्द को सuka करें दैन आप मुझे आप फोलो करें सो देट की मेरे जिते भी कोर्सें से उन सब बी पोर्षें के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप मेरे कोर्स को रेट करें रिवीव करें अपने फ्रेंड्स की साथ सो देट की उनने को भी इसका बेनेफिट मिले हलो स्टुडेंट्स मैं डॉक्टर गजिंद परईत और आज मैं आपके सामने स्टार्ट करने वाला हूँ अल्टरनेटिंग सीरीज और अल्टरनेटिंग सीरीज क्या होती है कैसे हम इस टाइप की सीरीज के लिए यहां पर टेस्स लगाते हैं और यहां पर जिसे नमली लेबनिस टेस्स यूस होता है इस सीरिस के बाद आगे एक कंसेप्ट हो राता है that is absolute convergent और conditional convergent तो यह कंसेप्ट भी है जिस पे में आपके सामने next वीडियो लेकर आना वाला हूँ so student इस से पले मेरे जितन भी वीडियोस है जो इन्फानेट सीरिस पे मैं अपलोड कर रखे जिसमें अलग-अलग टेस्ट में आपके सामने यहाँ पे ली हैं so यह आईटे बारा आप आप जाके मेरे सबी वीडियोस देख सकते हैं plus मेरे B.S.C. और Engineering, Mathematics पे और भी वीडियोस है तो वो student वो भी आप मेरी प्लेलिस में जाके देख सकते हैं और अगर अगर ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नी किया तो अप मेरा चैनल सब्सक्राइब प्लेल को प्रेस कर ले so that कि आपको आने वाले जिते भी मेरे वीडियोस उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे so student alternating series होती क्या है बैसे नाम से पता पड़ रहे कि यहां पर अल्टिनेट पॉजिटिव नेगेटिव आता रहेगा पर इसका जो मेंड देफिनेशन होती वो क्या होती है a series of the type this इस टाप की जो series होती है u1-u2-u3-u4 मतलब प्लस, माइनस, प्लस, माइनस, प्लस इस तरह से कोई दो 1-2-1 नेटिट वोता है, right अब इसकी जो example है और देखिलीजिए अब लाइक सममेशन माइनस वन पावर n-1 अगर जो नेटिए को लें तो क्या आएगा 1-1, 1-1 दो इसे चलता रहेगा, right so, इस type की जो series होती होती हुए उसको अम क्या बोलते है इसके लिए यहां पर लेबनीज ने यह बताया था कि अगर यह कोई सीरीज में जिसे आपको वैसे डेफिनेशन बताउंगा लेबनीज टेस्ट की क्या होती है पर अगर जैसे इसकी जो सीरीज ही यह डेजिंग टाइप की सीरीज है मतलब इसकी यह बाली टाउ में यह स्टम से क्या है छोटी है प्लस इसके जो end term पे उसको end term पे अगर end terms to infinite रेक्ट ने पर zero हो जाता है तो वो series क्या होती है? Convergent होती है वो मैं आपको definition से आपको समझाऊँगा कि Leibnese test क्या होता है with example अपन discuss करेंगे so मैं आगे आपको इसके पर बताता हूँ so Swin यहाँ पर question देखिए परली बातो मैं कांसर बताता हूँ कि Leibnese test होता क्या है कैसा हम alternating series का convergent और divergent पता करता है so Swin यहाँ पर Leibnese test दिया था Leibnese test for the convergence of an alternating series यह बोलता है कि if an alternating series n is equal to 1 to infinity is minus 1 power n minus 1 un u1 minus u2 plus u3 minus u4 plus this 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 is satisfying following condition अगर यह जो series है अगर यह इंदो condition को satisfy करती है तो यह series क्या होती है convergent होती है otherwise यह series convergent नहीं होती है so देखे each term is numerically less than the preceding term that is मतलब यह जित्ती भी term है यह दूसरे से क्या होनी चाहिए छोटी होनी चाहिए like यह decreasing होना चाहिए मतलब यह जो u2 है u1 से छोटा होना चाहिए u3, u2 से छोटा होना चाहिए u4, u3 से छोटा होना चाहिए मतलब घटते हुए करम में होना चाहिए and limit n tends to infinity इसकी जो n चाहिए उस पे कर हम n tends to infinity limit लगा है तो इसकी value क्या होनी चाहिए 0 होनी चाहिए अगर यह दो condition satisfy होती है तो labnees यह बोलता है कि यह जो series होती है क्या होती है convergent होती है तो student इसमें मैं आपको एक example समझाने कोशिश करता हूँ कि कैसे हम यहाँ पे convergence को पता करते हैं so देखे test the convergence of the following series यह आपको एक series दे रखिए और आपको यहाँ पता लगाना है यह यह convergent है या divergent है तो सबसे वहले हम यह चेक करेंगे कि यह जो series है इसमें दो कंडिशन सटस्फाई हो रही कि नहीं हो रही तो student सबसे पहले देखे आप लोग यहाँ पे un plus 1 is less than un for all n belongs to n हो रहा है और ही हो रहा है मतलब यह हो रहा है कि यह ली टर्म इससे छोटी त्रीके बराबर यह ली से छोटी यह ली से छोटी सब कम होती जा रही है इसका जो फर्स कंडिशन है और इसकी साटेस्फाई हो रही है ना नेक्स्ट लिमिट n टांस टू इंफिनिटिव यू न मतलब इसकी जो एंथ टर्म होगी स्टूदेंट्स वो होगी 1 upon n यह 2 factorial 3 factorial इसकी जो एंथ टर्म होगी वो क्या होगी 1 upon n factorial और जैसे मही यह पे n टर्स टो इंफिनिटिव रखूँगा तो इसकी वेली कितने आएगी 0 आएगी मतलब यह दोनों कंडिशन क्या होगी? सट्स्वाइ होगी तो इस तरह से यहाँ पर हम क्या करते हैं? इस टेस्स को लगा के हम पता लगाते हैं यह सीरीज कनवर्जेंट है या नहीं है तो मैं एक दू क्रेशन वोड लेता हूँ तो इस टोपिक को कदम करते हैं तो next question, see the student here, test the convergence of this तो आपको एहाँ पतालगा कि यह सीरीज कनवर्जेंट है, को है है यह नहीं है So by Lebniz test, हम सबसे बले यह पता लगाएंगे है First, हम चेक करें इसके रिंदर कि यह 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 जो first condition यह यह साटिस्वाइ है and what is the first condition, what is this is? Un plus 1, would mean मतलब इसका जो next term है, वो पली वाली तम से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए, मतलब यह होना चाहिए, कि un plus 1 is less than un for all, n belongs to n होना चाहिए, तो student देखे, यह वाली जो term होगी, यह इस term से क्या होगी, छोटी होगी है, मतलब in the sense, 1 upon root 2 minus 1, sorry, root 3 minus 1, 1 upon root 2 minus 1 से क्या होगा, छो यहां पर un आता है, तो limit n tends to infinity un, un क्या होगा, student यहां पर 1 upon root n minus 1 होगा, right, क्योंकि root, यहां पर 2 आ रहा, sorry, root n plus 1 minus 1 होगा, n plus 1 minus 1 होगा, ठीक है, तो आप यहां पर क्या क्या करेंगी, जैसी आप n tends to infinity रखेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, पूरा, infinity हो जाएगा, 1 upon infinity की value कितन मिलेगी, 0 मिलेगी, तो यह दूनों condition यहां पर क्या हो रही है, satisfy हो रही है, so by Leibniz test, given series is, convergent, एक last question लेता है, फिर इसको खतम करता है, So student, last question लेता है, यहां question यह है, कि prove that the series summation minus 1 power n upon x power n upon n is, convergent if mod x is less than 1 and divergent if mod x is greater than 1, So student, what's up here, यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर आपको delimit ratio test लगाना पड़ेगा, यहां पर un दिरिखा, यहां पर minus 1 power n upon x power n upon n, यह इसका un is, then un plus 1 यह होगा, obviously n की जगे हम क्या रख देंगे, यहां पर n रख देंगे, यहां पर यहां पर आएगा, यहां पर आएगा, यहां मतलब आपके आपके बास value cancel ho गी, यहां पर आपके आपके do duί लगा, यहां पर 1 upon n upon x, यहां पर n the value cancels नहीं होगा, मतलब इसको村 मअ पर 1 सिंप्लिफाय करेंगे और mod positive value लेंगे, यह value आपके बास, right? अब यह जो mod x, इस mod x सो बाहर निकाल दीजे, then यहाँ पे n common लीजे, तो यहाँगा 1 upon 1 plus 1 by n, और n tends to infinity, पे स्टोरीन, यह क्या हो जाएगा, आपका 0 हो जाएगा, तो यहाँ 1 बचेगा, और 1 से multiply होगा, तो यहाँ से इसकी वेलिए क्या होती है, mod x होती है, so by d limit ratio test, इसकी वे कि end, test fail, if mod x is equal to 1, आपको यहाँ दो, तो जब मैंने d limit ratio test बताया था, तो वहाँ पे, जब इसकी वेलिए less than 1 आती, तो convergent होता है, greater than 1 पे क्या आता है, divergent होता है, बराबर जब 1 आता है, तो वो test के हो जाता है, fail हो जाता है, और अगर आपको वी problem आ रहे हो, यहाँ पर जाक सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, क्या है, ना, mod x is equal to 1, तो mod x is equal to 1 का मतला होता है, x is equal to plus 1 and x is equal to minus 1, तो plus 1 minus 1 दोनों पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ चेक करना पड़ेगा, तो मैं एक बार x की जगे का रखता हूँ, plus 1 रखता हूँ, तो इस x की जगे में plus 1 तो आपके बास जो सीरीज आएगी, मैं इसको खोल लेता हूँ, तो कितना आएगा स्टुडेन यहाँ पर, आप इसको सीरीज को खोलेगा, और x की जगे जगा 1 रखे तो यहाँ जगा जब n की जगे यहाँ जग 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 सबसे पहले कंडिशन की ए अधी कि यू एं प्लस फान का उना चाहिए, उन से चोटा हो चाहिए तो बिलकुल छोटा है है ये तंम से चोटी है ये तंम से चोटी है ना तब 1 बाई 3, 1 बाई 2 से क्या है चोटा है series is convergent at x is equal to plus 1, right? अब हम x की जगा क्या रखते हैं? minus 1 रखते हैं, जैसे मैं x की जगा minus 1 रखता हूँ, तो इस पुरिंट जहाँ पर x से जब भी यह, मैं खोलू हूँ हूँ इसको है, इस series को खोलते हैं, मैं एक बाए खोल लेता हूँ है, तो यह आएगा minus plus 1 upon 1 plus 1 upon 2 plus 1 upon 3 इस तरह से series आते हैं, यह जो series होती है, हमारे क्या होती है divergent होती है by the p series test p series मतलब क्या होता है, मारा जो test होता होता है, 1 upon n power p तो p जो होना चाहिए, वो क्या होना है, एक से बढ़ा होना चाहिए, पर यह बराबर एक आ रहा, यह एक से छोटा आ रहा, तो उस वाले case में, जो series होती है, वो क्या होती है, divergent होती है, so यह at the series is divergent at x is equal to at x is equal to minus 1, तो minus 1 पर यह क्या होगी divergent होगी, तो इस तरह से भी question exam में आ जाते हैं, तो इस वाले question में, यह question इसले भी important है, क्योंकि इसमें deal number ratio test भी लग रहा है, then lab need test का concept भी लग रहा है, तो अलग-अलग condition हम यहाँ चेक कर रहे है, तो student ऐसे questions important होते है, so अब मेरा जो next video है जो मैं अगला next topic डालने वाला हूँ, वो है आपका absolute convergent और conditional convergent का concept क्या उतर कैसे, उस पर best dumb questions करता है so student अगर मेरे videos अच्छे लग रहे हैं, तो आप मेरे channel को subscribe करिए, और अपने friends को ज़रूर शेर करिए और बने रहे हैं, और अगर आपको कोई लगता है तो please आप मुझे comment करके बता सकते हैं, कहीं आपको problem आ रहे है, तो आप मेरे साथ यहाँ पर share कर सकते हैं student मैं, unacademy पर verified educator हूँ तो आप महाँ पर भी मेरे CSI net और IIT GM की वीडियो से वो महाँ uploaded है, महाँ भी आप जाके unacademy का app इस्ट्रोल करके, आप महाँ पर जाके मेरे videos को देख सकते हैं, so student thank you so much for watching my videos, thank you